बेटी की शादी की है, प्लॉट की रजिस्ट्री नहीं। दोस्तों, आपको मेरे चैनल स्वागत है। ललिता जी फटाफट अपने कमरे में आई और मनोहर जी को जगाया। मनोहर जी हड़बड़ा कर उठते उठते से ही घड़ी की तरफ़ देखा तो अभी तो सुबह के सात बज रहे थे। जैसे तैसे अपनी आँखों को मलते हुए मनोहर जी ललिता जी से बोले, अरे आज तुमको क्या हो गया है? तुमसे कहकर सोया था ना कि मुझे जल्दी मत उठाना, रात को ज़रूरी काम कर रहा था, फिर भी तुमने मुझे जल्दी उठा दिया। तुम्हें पता है ना, जब मेरी नींद पूरी नहीं होती है तो दिन भर में परेशान होता हूँ और पूरे दिन मुझे परेशान होना पड़ेगा। उनकी बात सुनकर ललिता जी घबराती हुई बोली, अरे आपको नींद की पड़ी है, जल्दी उठो, रचना के ससुराल से फ़ोन आया। रचना का नाम सुनते ही मनोहर जी की आँखों से जैसे नींद एकदम से ही भागी हो। क्यों, क्या हो गया है? इतनी सुबह सुबह फ़ोन कैसे आया? सब कुछ ठीक तो है ना? अजी कुछ भी ठीक नहीं है, दामाद जी ने हमें वहाँ बुलाया है, पता नहीं क्या बात हो गई, पूछा भी लेकिन कोई जवाब ही नहीं दिया। एक बार आप फ़ोन करके पूछो तो। ललिता जी ने मनोहर जी का फ़ोन उनके हाथ में देते हुए कहा। मनोहर जी ने फटाफट फ़ोन लिया और अपने दामाद मयंक को फ़ोन लगा दिया, लेकिन मयंक ने फ़ोन उठाया ही नहीं। दो तीन बार मनोहर जी ने फ़ोन किया पर मयंक का रिस्पॉन्स न देखकर उन्हें चिंता होने लगी। आगे पलंग से खड़े होते हुए बोले, पता नहीं क्या बात हो गई है, दामाद जी तो फ़ोन ही नहीं उठा रहे हैं, तुम जल्दी से तैयार हो जाओ, हम थोड़ी देर देर में ही निकलते। मनोहर जी का आदेश पाते ही ललिता जी फटाफट बिना नहाए तैयार हो गए और दोनों पति पत्नी बिना चाय पिए ही घर से रवाना हो गए। अभी दो महीने पहले ही तो रचना की शादी मयंक के साथ की थी। अपनी तरफ़ से सब कुछ देखभाल कर के ये रिश्ता किया था। मयंक आज के ज़माने का पढ़ा लिखा समझदार लड़का, वही रचना भी पढ़ी लिखी संस्कारी लड़की है, परिवार के साथ मिलजुल कर रहने पर विश्वास करती है। घर में सास वंदना जी हैं, जेठ जेठानी भी, लेकिन उसके लेकिन वो तो बाहर रहते हैं। हाँ ये बात अलग है कि पग फेरे के बाद से अभी तक वो मायके नहीं आए। दो तीन बार उससे मिलने की सोचकर फ़ोन किया तो समधी ने कहा कि आज तो इन लोगों के घूमने का प्रोग्राम है। दोनों हमेशा चुप कर रह जाते यह सोचकर कि बेटी तो अपने ससुराल में खुश है, फिर ऐसा अचानक उनके घर में क्या हो गया कि मयंक ने उन्हें फ़ोन करके इतनी सुबह ही बुला लिया। दोनों पति पत्नी रास्ते भर कयास लगाते हुए रचना के ससुराल पहुँचे, जो कि आधे घंटे की दूरी पर ही था। वहाँ पहुंचकर देखा तो दरवाज़ा खुला हुआ था, पर ऐसे कैसे अंदर जा सकते, इसलिए डोर बेल बजाई। तभी अंदर से वंदना जी की आवाज़ आई, अंदर आ जाइए आप लोग, हम आपका ही इंतज़ार कर रहे हैं। आवाज़ सुनकर मनोहर जी ने ललिता जी की तरफ़ देखा और फिर दोनों अंदर चले गए। देखा तो वंदना जी और मयंक सोफे पर बैठे हुए थे, वहीं रचना नज़र नज़र नहीं आ रही थी। उन्होंने इधर उधर देखा तो वंदना जी बोली, उसे बुला रहे हैं अभी, पहले आप बैठिए, हमें आपसे ज़रूरी बात करनी है। मनोहर जी और ललिता जी आकर सोफे पर बैठ गए। मनोहर जी ने मयंक की तरफ़ देखा तो वो शायद गुस्से में था, ना कोई पैर छूना ना कोई ही प्रणाम। उन्हें बड़ी हैरानी हुई, मन ही मन उधेड़बुन चल रही थी कि आखिर हुआ क्या है। यही स्थिति ललिता जी की भी थी। आखिर मनोहर जी ने बोलना शुरू किया, क्या बात है समधन जी, आपने इतनी सुबह सुबह क्यों बुलाया, क्या बात हो गई? उनकी बात सुनकर वंदना जी मुँह बिगाड़ते हुए बोली, ये तो आप अपनी बेटी से पूछिए, उसे अपने ससुराल में रहना है या नहीं। उनकी बात सुनकर ललिता जी घबरा गई और अपने सीने पर हाथ रखते हुए बोली, ऐसा क्या हो गया समधन जी, रचना ने कुछ कह दिया क्या? और कोई गलती हो गई है तो?
अपनी बेटी समझकर माफ़ कर दीजिए। माफ़ करना समधन जी, अगर मेरी बेटी ऐसी गलती करे तो ना तो मैं उसकी टांगें तोड़ दूँ। ये तो आपने अपनी बेटी को सिर पर चढ़ा रखा है। अपनी गलती मानने की जगह उसने आपको फ़ोन लगा दिया। वंदना जी को सुनने को तैयार ही नहीं हुई, बिना पूरी बात बताए बस अपने मन की भड़ास निकाले जा रही थी। वहीं मनोहर जी और ललिता जी सोच रहे थे कि आखिर रचना ने उन्हें फ़ोन कब किया। ललिता जी ने मयंक की तरफ़ देखा, लेकिन वो तो अभी भी कुछ नहीं बोल रहा था। इतने में मनोहर जी वंदना जी से बोले, पर वंदना जी आप बताई बताएँगी भी कि हुआ क्या है? आखिर रचना ने ऐसा क्या कर दिया? और आप रचना को बुलाइए, उसके सामने ही बात होगी। क्या सिखाया है आपने उसे? बस मेरे पल्ले से बाँध दिया उसको, मेरी पूरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी। ऐसी औरत जिसे अपने पति की भावनाओं का कोई ख्याल ही नहीं है। अब तो मैं बीच में ही बोल पड़ा। उसे यूँ चिल्लाते देखकर मनोहर जी भी खड़े हो गए। इतने में रचना भी कमरे से निकल कर बाहर आ गए। रचना को देखते ही ललिता जी की चीख निकल गई। उसके चेहरे पर चोट के निशान थे। साफ़ पता चल रहा था कि उसे मारा गया है। रचना, क्या हुआ तुझे? ये ये चोट के निशान कैसे? क्या किया तेरे साथ इन लोगों ने? ललिता जी लगभग रोती हुई रचना की तरफ़ दौड़ी और उसे अपनी बाहों में भरकर बोली। रचना को इस तरह देखकर एक बार तो मनोहर जी का कलेजा भी मुँह को आ गया, पर फिर हिम्मत करते हुए वो मयंक से बोले, क्या किया आप लोगों ने मेरी बेटी के साथ? अरे पति के होते गैर मर्दों से बात करेगी तो ऐसा ही होगा। ऐसी औरतों का इसी तरह कंट्रोल में किया जाता है। मयंक के जवाब देने से पहले वंदना जी बीच में बोल पड़ी। उनकी बात सुनते ही मनोहर जी और ललिता जी सकते में आ गए। उन्होंने रचना की तरफ़ देखा तो रचना ने रोते हुए बताया, पापा आपका ये दामाद पागल है, देखिए किस तरह से मारा है मुझे। मैं किसी से, चाहे वो औरत हो या मर्द हो, थोड़ा सा हंस बोल क्या लूँ, मुझे मारने पर आमदा हो जाता है। घर की छत या बालकनी में भी अकेली खड़ी हो गई तो दस बातें सुनाता है, सबके सामने ही थप्पड़ तक लगा देता है। पग फेरे की रस्म के बाद जब भैया वापस शहर जा रहे थे तो मुझसे मिलने आए थे, तब भी इन्होंने मुझे थप्पड़ मारा था, यह कहकर कि यह आदमी यहाँ क्या करने आया है। उसकी बात सुनकर ललिता जी ने कहा, तुम दो महीने से यह सब क्यों झेलती रही, पहले क्यों नहीं बताया? कैसे बताती माँ, इन लोगों ने मेरा मोबाइल तक अपने पास रख लिया। जब आप लोगों का फ़ोन आता है तब ये लोग मेरे आसपास ही होते हैं, मुझे बिल्कुल अकेला नहीं छोड़ते हैं, कहीं मैं आपको बता ना दूँ। यहाँ तक कि मुझे मायके तक नहीं आने देते और मम्मी जी इस इसमें भी अपने बेटे का ही साथ देती हैं। आज सुबह मैं इनके लिए चाय बनाकर कमरे में लाई थी, तब मेरा फ़ोन ड्रेसिंग पर ही रख रखा दिखा। शायद उन्होंने उठने के बाद निकाल कर रखा था। मैंने अपना फ़ोन हाथ में लिया ही था कि ये बाथरूम में से निकल कर आए और मुझ पर इल्ज़ाम लगाने लगे कि मैं उनके पीठ पीछे किसी से बात कर रही हूँ। जब मैंने मना किया तो मुझे मारने लगे और मेरा फ़ोन छीन कर ज़मीन पर फेंक कर तोड़ दिया। तब मैंने कहा कि मैंने मम्मी पापा को फ़ोन कर दिया है। जब इन लोगों को लगा कि मैंने सचमुच आप लोगों को फ़ोन कर दिया, तब जाके इन्होंने आपको फ़ोन करके बुलाया है। इनकी ऐसी आदतों के कारण बड़े भैया भाभी भी यहाँ नहीं रहते। मुझे ले चलिए यहाँ से, मैं यहाँ नहीं रहूँगी। रचना रोते रोते सब कुछ बता दिया। अरे वाह, ऐसे कैसे चली जाएगी? अब तुम इस घर की बहू हो, हमारी मर्ज़ी के बिना बाहर कदम भी नहीं रखेगी। वंदना जी बीच में बोली, बस कीजिए समधन जी, बहुत बोल लिया आपने। जब आप हमारे सामने इतना कुछ बोल रहे हैं तो पीठ पीछे पता नहीं क्या क्या करते होंगे और अब क्या इजाज़त लेनी बाकी रह गया। ललिता जी बोली।
अगर इसने घर के बाहर कदम रखा तो इसके लिए इस घर के दरवाजे हमेशा हमेशा के लिए बंद हो जाएँगे। फिर अपने घर में बैठाए रखना अपनी बेटी को। अब की बार मयंक ने ललिता जी को उंगली दिखाते हुए ये बात बोली। मनोहर जी बिल्कुल भी इस बात को बर्दाश्त नहीं कर पाए। खबरदार, इतनी देर से बर्दाश्त कर रहे हैं तो इसका मतलब यह नहीं कि हमें बोलना नहीं आता। अपनी इस उंगली को अपनी मुट्ठी में ही समेट लो। जब तुम अपनी सास से इस तरह से बात कर रहे हो तो तुम किस काबिल होगे? सब पता चल रहा है। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बेटी पर हाथ उठाने की? मनोहर जी ने कहा तो मैं गुस्से से उनकी तरफ़ देखकर बोला, ये मेरी पत्नी है, मेरी शादी हुई है इसके साथ और आपने खुद कन्यादान किया था। अब मैं उसके साथ कुछ भी करूँ, आप होते कौन है बोलने वाले? जैसे एक प्लॉट की रजिस्ट्री हो जाने पर उसका मालिकाना हक बदल जाता है, वैसे ही एक लड़की की शादी होते ही उसके हकदार बदल जाते हैं। अब आपकी बेटी पर सिर्फ़ मेरा अधिकार है। आपका काम शादी से पहले तक का था, अब आपको हमारे बीच बोलने की कोई ज़रूरत नहीं। मयंक ने बड़ी बेशर्मी के साथ कहा। सुनकर मनोहर जी को भी गुस्सा आ गया और वो चिल्लाते हुए बोले, शादी की है हमने, हमारी बेटी की बेटी बेची नहीं है। शादी के बाद भी वो बेटी है मेरी, कोई प्लॉट नहीं है जिसे शादी करते ही तुम्हें मालिकाना हक मिल गया। एक औरत में और एक प्लॉट में फ़र्क होता है। कितनी गंदी सोच है तुम्हारी। अफसोस होता है मुझे कि मैंने तुम्हें अपनी बेटी के लायक समझा, पर मैं पर मैं यह भूल गया था कि दो तीन मुलाकात में अंदर की गंदगी नहीं दिखती, सिर्फ़ वही दिखता है जो सामने पेश किया जाता है। और तुमने अपनी बेटी की शादी करवा दी। अब मेरी बेटी इस घर में एक पल नहीं रहेगी। मनोहर जी भी लगभग चिल्लाते हुए बोले। गुस्से में ही वो अपनी बेटी को लेकर वहाँ से रवाना हो गए। सबसे पहले वो रचना को लेकर पुलिस स्टेशन पहुँचे और मयंक और वंदना जी के खिलाफ एफ एफ I R करवाई। रचना की स्थिति देखकर पुलिस भी तुरंत एक्शन में आई और मयंक और वंदना जी को गिरफ़्तार कर ले गए। कुछ दिनों के बाद तलाक के लिए अर्जी दे दी गई, जिससे जल्द ही रचना का रचना को तलाक भी मिल गया। दोस्तों, अगर आपको पसंद आती है कहानी तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट कीजिए। Thanks for.